हेलो बच्चों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग प्रसन्न होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे और अपनी स्ट्रेटजी बना करके आगे बढ़ रहे होंगे कि आपको कैसे कैसे एग्जाम में क्या करना है। खास करके वो बच्चे जो AFCAT की तैयारी कर रहे हैं, वो बच्चे जिनका COAST GUARD का एग्जाम है, या वो बच्चे जो अदर ONE DAY EXAM की तैयारी कर रहे हैं, वो खूब अपनी स्ट्रेटजी बना के पढ़ाई कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि उनका एग्जाम डेट तो कंफर्म ही आ चुका है। ठीक है, तो आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का आपके अपने प्यारे से YouTube channel Santosh Sir Physics Classess में बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज आप लोग उनसे पढ़िए जिन्होंने प्रयागराज में सर्वाधिक सिलेक्शन दिया है। आज आपको उनसे पढ़ना है और पढ़ना क्या है, आज का जो क्लास है बेटा वो अर्थमेटिक का क्लास है। ठीक है, अर्थमेटिक का क्लास है। अर्थमेटिक 2022 के एग्जाम में जिस जिस भी एग्जाम में पूछा जाएगा, चाहे वो CDS में पूछा जाए, चाहे AFCAT में पूछा जाए, चाहे TA में पूछा जाए, AIRFORCE वाई ग्रुप में पूछा जाए, नेवी एसएसआर में पूछा जाए, या COAST GUARD में पूछा जाएगा, या आपका जो है एसएससी बैंक रेलवे के किसी एग्जाम में हो, अदर ONE DAY EXAM में हो, या आपका यूपीपी लेखपाल, ये सब तमाम जो भी एग्जाम है, अर्थमेटिक तो बेटा सभी एग्जाम में आता है, कोई इग्नोर नहीं कर सकता है। इवन मैं बता दूं सीसैट की तैयारी करने वाला बच्चा भी इसको पढ़ सकता है। तो अर्थमेटिक सभी एग्जाम में आता है, तो अर्थमेटिक ये यूजफुल है 2022 के एग्जाम के लिए। जैसा कि मेरे द्वारा Physics पढ़ाया जा रहा है एनडीए का, एनडीए AIRFORCE सभी कमीशन डिफेंस के लिए और नीट के लिए Physics पढ़ाया जा रहा है, और मैथमेटिक्स भी पढ़ाया जा रहा है एनडीए AIRFORCE के लिए, और अर्थमेटिक भी पढ़ाया जा रहा है सभी ONE DAY EXAMS के लिए। तो बेटा आज अर्थमेटिक का जो चैप्टर है वो परसेंटेज चैप्टर है, जिसको हिंदी में हम कहते हैं प्रतिशतता। बाइलिंगुअल आपको पढ़ाया जाएगा। ये प्रतिशतता या परसेंटेज का कंप्लीट वीडियो यहाँ पे पढ़ाया जाएगा बेटा। जैसा मैंने आपको इस सीरीज में पहला एक सीरीज बनाया है जिसमें आपको मैंने प्रॉफिट एंड लॉस का कंप्लीट वीडियो बनाया है। हर टाइप का जो क्वेश्चन है एक एक क्वेश्चन वहां पे डिस्कस किया गया है। उसके बाद उस पर रिलेटेड अब जो एग्जाम्पल्स होंगे वो कराए जाएंगे, प्रैक्टिस कराए जाएंगे। उसी श्रृंखला में आपका परसेंटेज का क्वेश्चन है। जो बच्चे ऑफलाइन क्लासेस नहीं कर सक रहे हैं वो ऑनलाइन क्लासेस घर बैठे तैयार करें, पढ़े। उनको ये ना रहे कि उनकी तैयारी नहीं चल पा रही है, नहीं हो पा रही है। जो बच्चा इस सब क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेगा, प्रैक्टिस के लिए उसके व्हाट्सएप ग्रुप में क्वेश्चन भेज दिया जाएगा। ठीक है, तो अर्थमेटिक आज आप इस तरह से पढ़ेंगे कि आप भूल करके दिखाएं तो जानू अर्थमेटिक आपका बहुत आसान लैंग्वेज में पढ़ाया जाएगा। बट दूसरा चीज यहाँ पे एक चीज और है कि नया बैच स्टार्ट है, कोई भी बच्चा नया बैच अगर ज्वाइन करना चाहता है तो ज्वाइन कर सकता है। क्लासेस स्टार्ट है आपका, अर्थमेटिक का ऑनलाइन क्लासेस चल रहा है। और लास्ट में कोई चीज अगर आपको ना समझ में आती हो तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अट्ठासी अट्ठावन चौहत्तर चौरासी सैंतीस है।
लास्ट में वीडियो देखने के बाद आप लोगों को अगर पसंद आए, लगे कि बहुत अच्छा वीडियो है, परसेंटेज का ढेर सारा चीज एक ही वीडियो में आपको मिल गया, बहुत आसानी से तैयार हो गया, तो बच्चों इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। जो बच्चे नहीं सब्सक्राइब किए हैं, जो बच्चे सब्सक्राइब किए हैं, सभी बच्चे लाइक करिए और भी बच्चों तक दूर दूर तक इसको शेयर करिए ताकि हर बच्चा पढ़ सके। तो चलिए बच्चों आज आगे बढ़ते हैं इस श्रृंखला में। देखिए परसेंटेज एरर का जो क्वेश्चन होता है वो जनरली जो है आपका, देखिए बच्चा परसेंटेज एरर जब हम डिस्कस करते हैं, परसेंटेज परसेंटेज परसेंटेज, तो परसेंटेज का मतलब होता है प्रतिशतता, प्रतिशतता, ठीक है, प्रतिशतता। प्रतिशतता का मतलब क्या होता है? परसेंटेज का मतलब हमेशा हंड्रेड से होता है, ठीक है। तो हमेशा ये कॉन्सेप्ट ध्यान देना है। जैसे आपसे कह दिया जाए, कभी एक स्टेटमेंट आ जाए कि 500 का 10% कितना होगा, ठीक है, माने what is what is 10% of 500। कभी ऐसा क्वेश्चन आए तो क्या करेंगे? तो बेटा कुछ भी नहीं करना है, इसको सॉल्व करना है। तो का का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। तो आपका स्टेटमेंट ये कह रहा है कि 500 गुणे दस बटे दस परसेंट का मतलब दस बटे सौ, माने सौ में इनको कितना मिला है, दस मिला है, ठीक है। तो सौ में जिसको जो मिलता है वही परसेंटेज कहलाता है। तो सौ में इनको दस मिला, इसका मतलब दस बटे सौ कर देना है और इसका जो आंसर आएगा वो आपको बता देना है। तो आंसर कितना आ जाएगा बच्चा, दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, ये आ जाएगा पचास। इसका मतलब पांच सौ का दस परसेंट कितना होगा, पचास रुपए होगा। पहला क्वेश्चन, पांच सौ का दस परसेंट कितना होगा, पचास रुपए। उसी तरह से आपका अगर कोई एग्जाम होता है और आपसे कह दिया जाता है कि कोई छह सौ नंबर पाया है, छह सौ नंबर का पूर्णांक है और छह सौ नंबर में साठ परसेंट उसको लाना है, तो कितना नंबर आना चाहिए? तो बेटा छह सौ का साठ परसेंट आप कर दीजिए तो कितना हो जाएगा। जनरली कहा जाता है कि साठ परसेंट फर्स्ट डिवीजन होता है, तो छह सौ का साठ परसेंट आप निकालोगे तो डबल जीरो कट जाएगा, तो ये आ जाएगा छह सात छत्तीस, तीन सौ साठ। इसका मतलब तीन सौ साठ नंबर अगर वो पा जाता है तो सिक्सटी परसेंट या फर्स्ट डिवीजन आ जाएगा। तो इसका मतलब जब ये कहे छह सौ का साठ परसेंट या पांच सौ का दस परसेंट कितना होगा, तो इस तरह से निकालेंगे, ठीक है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा चीज पे डिस्कस करते हैं बेटा। दूसरा ऐसा इस तरह से आता है, जैसे ये कह दिया जाए What percent, what percent of 600 is 360, माने 360 600 का कितना परसेंट है, कितना प्रतिशत है। तो बेटा जब ऐसे क्वेश्चन आए सॉल्व करने के लिए कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। ये कह रहा है कि 600 का कितना परसेंट बराबर 60% होगा, तो हम मान लेते हैं कि 600 का यक्स परसेंट है 360, है ना बेटा। तो ऐसे सिचुएशन में क्या लिखेंगे, अभी मैंने बताया था 500 का 10%, तो इसको क्या लिखोगे, 600 का यक्स परसेंट, यक्स परसेंट बटे यक्स बटे 100 बराबर, वहां पे हमने लिखा था 500 का 10% क्या होगा, यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी बता दिया है 600 का यक्स परसेंट बराबर 360 है, तो यक्स क्या होगा, तो इसको हम लिख देंगे 360। अब बेटा देखो एक जीरो दो जीरो से कट गया, छह चार के छत्तीस साठ हो गया, इसका मतलब यक्स बराबर क्या आ गया 60%। इसका मतलब 600 का कितना परसेंट 360 होगा, 60%, ठीक है। इसी तरह से बच्चा अगर कोई क्वेश्चन ये कह दिया जाए आपसे कि ये कह दिया जाए what percent of 500 is 100, माने 500 का कितना परसेंट 100 है, तो आपको क्या करना है, 500 का मान लेना है एक्स परसेंट, एक्स बटे 100 बराबर क्या है गया 100, ये सॉल्व कर देना है। अब एक्स का वैल्यू निकाल देना है, देखो एक जीरो दो जीरो से कट गया, अभी हो जाएगा 5 दूरी 10 20, तो एक्स बराबर कितना आ गया 20। इसका मतलब 500 का 20% 100 है। आप निकाल भी सकते हो, दूसरे स्टेप पे कर सकते, दे सकते हो बेटा। 500 गुणे 20% का मतलब 20 बटे 100 कर दो, एक दो कट गया, 20 25 100 देखिए 100 आ गया। तो चाहे ऐसे पूछा जाए कि इसका इतना परसेंट बराबर कितना होगा या इसका कितना परसेंट बराबर इतना होगा, बात एक ही है, ठीक है। तो हम इस तरह से इनको निकालते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम, क्योंकि बेटा देखो क्वेश्चन का कलेक्शन मैं बहुत ज्यादा लाया हूं, कम से कम 25-30 क्वेश्चन है, हर टाइप का क्वेश्चन है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को डिस्कस करने के लिए जो क्वेश्चन आएगा वहीं पे मैं उसका थियरी डिस्कस करूंगा, ठीक है। आ, पहले से डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं क्योंकि आप भूल जाएंगे। ट्रिकी फार्मूला बहुत कम यूज होगा परसेंटेज में, जैसा कि मैंने आपको बताया है। अर्थमेटिक का कोई भी चैप्टर में उसमें ट्रिकी फार्मूला नहीं यूज करता हूं, वही ट्रिकी फार्मूला का यूज होगा जहां मुझे लगता है कि बेसिक से क्वेश्चन सॉल्व करने पे ज्यादा समय लगाएगा। हम खोजते हैं वो रास्ता जिस रास्ते के थ्रू हम कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाए। हम वही रास्ता आपको बताएंगे, आपको कोई फार्मूला याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उम्मीद करता हूं आपको वो समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अगर हम डिस्कस करते हैं तो बेटा देखो, अगला क्वेश्चन जब हम डिस्कस करेंगे आपके सामने तो ये क्वेश्चन आ जाएगा। ये क्वेश्चन है, ये आपके सामने क्वेश्चन आ जाएगा। और बेटा देखो, अब यहाँ पे हमें डिस्कस करना है, क्वेश्चन डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन ये डिस्कस होगा और यहाँ पे आपको सारा क्वेश्चन बताया जाएगा, ठीक है। बेटा देखो, कुल हंड्रेड परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट से ज्यादा कहीं नहीं होता है। अगर कोई हंड्रेड परसेंट से ज्यादा कहता है तो ये अतिशयोक्ति है या उसका गलत स्टेटमेंट है या जो भी कहिए, मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट से ज्यादा नहीं होता है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन देखिए क्या है क्वेश्चन। चलिए बच्चों आगे देखते हैं, आपके सामने ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये क्या कह रहा है आप पढ़ लीजिए। क्वेश्चन ये कह रहा है, चमन लाल कोई आदमी है, अपनी मासिक आय का बीस परसेंट भोजन पर, तीस परसेंट वस्त्र पर तथा पंद्रह परसेंट मनोरंजन पर खर्च करने के बाद सात सौ रुपए बचा लेता है, तो उसकी मासिक आय क्या है। जैसे मैं ये कहूं कि हमने दस रुपए का चीनी ले लिया, ठीक है, दस रुपए का आटा ले लिया और दस रुपए का रसगुल्ला ले लिया और हमारे पास दस रुपए बच गया, तो हमारे पास कुल कितने पैसे थे? तो भैया दस दस तीस रुपए का तो हमने खरीद लिया सामान और दस रुपए बचा है हमारे पास। इसका मतलब हमने क्या किया, टोटल हमारे पास कितना हो गया, जो हमारे पास बचा है और तीस खरीदा तो टोटल हमारे पास चालीस रुपए हो गए। उसी तरह से करना क्या है, इसमें जितना परसेंट इन्होंने खर्च किया टोटल परसेंट में से उसको माइनस कर दीजिए तो बचा हुआ परसेंटेज अपने आप आ जाएगा। देखो बेटा, हमें सॉल्व करना हो एग्जाम में तो मैं इस तरह से सॉल्व करूंगा, जैसे इन्होंने कहा कि बीस परसेंट इन्होंने भोजन पर खर्च किया है अपनी इनकम का। Chamanlal spend his, uh, spend twenty percent on food, thirty percent on clothes and fifty percent on entertainment of his monthly income, and after that he is saving seven hundred rupees, then what will be monthly income? ठीक है, तो ये क्वेश्चन हिंदी का ट्रांसलेशन इंग्लिश था। तो इन्होंने कहा है कि अपनी जो महीने में इनकम होता है उसका बीस परसेंट भोजन पर खर्च करते हैं, तीस परसेंट जो है ये कपड़े पर खर्च करते हैं और पंद्रह परसेंट मनोरंजन पर खर्च करते हैं। बड़े भैया इन्होंने टोटल खर्च कितना कर दिया, बीस तीस बीस पचास और साठ पांच पैंसठ, पैंसठ खर्च कर दिया इन्होंने, पैंसठ परसेंट। तो बचा कितना इनके पास, बचेगा कितना भैया, बचेगा इनके पास पैंतीस परसेंट।
है ना, पैंसठ पांच सत्तर तीस सौ, पैंतीस परसेंट बचेगा। अब ये कह रहे हैं इतना खर्च करने के बाद इनके पास सात सात सौ रुपए बचे, तो इनका मंथली इनकम क्या है? तो बेटा हमने मान लिया उनका मंथली इनकम एक्स रुपए है, तो महीने में टोटल अगर वो एक्स रुपए कमाते हैं और एक्स रुपए का पैंतीस परसेंट बचा रहे हैं, तो टोटल मंथली इनकम का पैंतीस परसेंट हो गया पैंतीस बटे सौ। इतना पैसा ये बचा रहे हैं और बच कितना रहा है इनका पैसा, बराबर बराबर कर दीजिए सत्तर सात सौ रुपए, तो क्या हो जाएगा पैंतीस दूनी सत्तर, बीस, यक्स बराबर आ जाएगा बेटा बीस डबल जीरो, दो हजार रुपए। इनका मंथली इनकम दो हजार रुपए है। तो हम इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है, इस तरह से हम निकाल लेंगे अगर हमें सॉल्व करना होगा। लेकिन आप लोग इसको डिटेल्स देख लीजिए बेटा। डिटेल्स देखो, हम पहले ये निकालेंगे इन्होंने खर्च कितना किया, खर्च कितना किया। तो भैया खर्च इन्होंने किया 20 प्लस 30 प्लस 15 बराबर पैंसठ परसेंट इन्होंने खर्च कर दिया। पहला स्टेप आप ये निकालोगे। फिर ये निकालोगे कि बचा कितना, तो बचा कितना, तो भैया टोटल जो होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है, तो सौ में से आप पैंसठ अगर घटा दोगे तो ये क्या हो जाएगा, बचेगा कितना, पैंतीस परसेंट। इसका मतलब कुल आय का इन्होंने पैंतीस परसेंट बताया, तो कुल आय, कुल आय टोटल मंथली इनकम अगर एक्स है का पैंतीस परसेंट का पैंतीस परसेंट जो बचा हुआ रुपए होगा वो क्या होगा, इनके पास बचे हुए रुपए के बराबर होगा, सात सौ के बराबर होगा। अब देखो हम इसको काट देंगे, ये बीस आया तो यहां से यक्स बराबर या कुल इनकम बराबर आ जाएगा दो हजार रुपए, है ना बच्चा। तो जब आपको मैं सॉल्व करा रहा हूं, बेस बता रहा हूं, तो इस तरह से बता रहा हूं, लेकिन आपको एग्जाम में सॉल्व करना है तो आपको टाइम नहीं लगाना है, तुरंत दिमाग में लगाइए कि कितना खर्च किया इन्होंने, इतना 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 खर्च किया, पैंसठ परसेंट खर्च हो गया, तो सौ में से पैंसठ घटाएंगे पैंतीस परसेंट बचेगा, तो कुल इनकम का पैंतीस परसेंट बचाया, तो कुल इनकम का बचा हुआ परसेंटेज बराबर बचा हुआ रुपया, इन्होंने बचाया कितना है सात सौ रुपए, तो वही हमने कर दिया, कुल इनकम का पैंतीस परसेंट बचा हुआ परसेंटेज बराबर बचा हुआ रुपए बराबर कर दिया, कुल इनकम अपने आप आ गया। एक लाइन का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे के क्वेश्चन इसी तरह से सॉल्व करेंगे, बहुत फास्ट सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। चलो बच्चा, अब आपको ये सॉल्व करके बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। आपके सामने ये क्वेश्चन है, देखो अब इसको मैं फास्ट करूंगा, एक स्टेप मैंने आपको बहुत आसानी से दिखा दिया। इन्होंने क्या कहा है, जयंत अपनी मासिक आय का 12% मनोरंजन पर, 18% यातायात पर और 25% वस्त्र पर खर्च करता है और अंत में पंद्रह सौ पचहत्तर रुपए बचा लेता है।
उसकी मासिक आय क्या है। तो भैया ये खर्च कितना करते हैं, बारह और अट्ठारह कितना होगा, अट्ठारह दो बीस दस तीस परसेंट, और ये बीस तीस बीस पचास पांच पचपन परसेंट खर्च करते हैं। तो पचपन परसेंट अगर खर्च किया तो बचा कितना, सौ में से पचपन घटाएंगे तो पैंतालीस परसेंट बचेगा। इसका मतलब टोटल इनकम का पैंतालीस परसेंट बचा हुआ रुपए बराबर क्या हो गया, इन्होंने बचाया कितना है, पंद्रह सौ पचहत्तर। ठीक है, अब इनको कैलकुलेशन कर लेना है। कैलकुलेशन करेंगे तो ये अपने आप आ जाएगा बेटा, ये सॉल्व करने पे आ जाएगा आपका, ये x बराबर सॉल्व कर देते हैं तो ये आपका आ जाएगा पैंतीस डबल जीरो। ठीक है, क्योंकि ये पैंतालीस से काटेंगे तो ये पैंतालीस, ये पैंतीस आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा। देखो एक लाइन में मैंने सॉल्व कर लिया, लेकिन जब आपको बेसिक से सॉल्व करना हो तो आप क्या करोगे, निकालोगे कुल खर्च, कुल खर्च, कुल खर्च बराबर बारह प्लस अट्ठारह प्लस पच्चीस बराबर पचपन परसेंट। इन्होंने पचपन परसेंट खर्च कर दिया, बचा कितना, बचा कितना, सौ माइनस पचपन बराबर पैंतालीस परसेंट। तो कुल इनकम का पैंतालीस परसेंट बचाया, तो कुल इनकम का पैंतालीस परसेंट बचा हुआ रुपए बराबर बचा हुआ पैसा इन्होंने दे दिया है पंद्रह पचहत्तर, तो x बराबर निकाल लीजिए, यहां से अपने आप पता चल जाएगा, x बराबर सॉल्व कर दोगे तो पैंतीस सौ, यहां से पता चल जाएगा बच्चा कि इनका टोटल इनकम क्या है। ठीक है, और आपसे अगर कह दिया जाए कि टोटल खर्चा कितना किया, तो भैया टोटल इनकम x बराबर पैंतीस सौ है और पैंतीस सौ का खर्च कितना करते हैं पचपन परसेंट, तो पूछ ले कितना पैसा खर्च कर डाला, तो भैया पैंतीस सौ का पचपन परसेंट निकाल लो, पचपन बटे सौ करके अपने आप आ जाएगा कि उन्होंने कितना पैसा खर्च कर दिया। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं इस तरह का क्वेश्चन आप कर ले जाएंगे, आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन की संख्या ज्यादा है, दो क्वेश्चन अभी हुआ है, क्वेश्चन की संख्या ज्यादा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन ये है बेटा, देखो जब आपसे एक चीज ये कह दिया जाए, थियरी इसका समझा दे रहा हूं, जब ये कहा जाए कि आज हमारे यहां की जनसंख्या P है, प्रतिवर्ष R परसेंट के रेट से जनसंख्या बढ़ रहा है, तो पांच साल में कितनी जनसंख्या बढ़ जाएगा, तो पूरी जनसंख्या बराबर होता है P one plus R upon hundred power पांच साल। ठीक है, और बोला कि घट रहा है तो माइनस लगा देते हैं, बढ़ रहा है तो प्लस लगा देते हैं। लेकिन अगर ये कह दिया जाए आज की जनसंख्या P है, पहले साल R परसेंट, दूसरे साल M परसेंट, तीसरे साल N परसेंट की दर से बढ़ रहा है, तो तीन सालों में कितना बढ़ जाएगा, तो कुल जनसंख्या बराबर हो जाएगा P one plus R upon hundred, one plus M upon hundred, one plus N upon hundred, है ना, ऐसे करते चले जाएंगे। इस तरह से पूरी जनसंख्या आ जाएगी, जैसा कि हम चक्रवृद्धि ब्याज में करते हैं। तो यहाँ पे देखो बेटा क्या हो जाएगा, इस पे उन्होंने कहा एक नगर की जनसंख्या पच्चीस इकाई सैकड़ा हजार दस हजार पचास हजार है, इसमें तीन वर्ष लगातार वर्षों में, अगर बेटा तीन लगातार वर्षों में इन्होंने रेट फिक्स कर देते तो हम इस पे क्या कर दे, रेट अपॉन हंड्रेड इंटू फाइव कर देते हैं। लेकिन उन्होंने कहा है कि तीन वर्षों में अलग अलग वर्षों में, पहले वर्ष में पांच परसेंट, दूसरे वर्ष में दस परसेंट, तीसरे वर्ष में बीस परसेंट की वृद्धि होती है, वृद्धि मतलब प्लस लगाएंगे। तो इसके बाद जनसंख्या क्या होगी, तो कुछ नहीं करना है, जनसंख्या कुल जनसंख्या हो जाएगी, जनसंख्या बराबर टोटल हो जाएगा, अभी कितना है पचास हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस, पचास हजार। अब भैया इन्होंने पहले साल कितना किया है पांच परसेंट, तो वन प्लस पांच बटे सौ। दूसरे साल कितना है दस परसेंट, तो वन प्लस दस बटे सौ। तीसरे साल कितना है बीस परसेंट, तो वन प्लस बीस बटे सौ, है ना। इसको सॉल्व कर देंगे, इनका रिजल्ट आ जाएगा। तो इस तरह से अगर हम सॉल्व करते हैं तो इनका आंसर आ जाता है। अब ये क्या हो जाएगा बच्चा, देखो ये इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, अब देखो सौ एक सौ पांच, एक सौ पांच बटे सौ गुणे सौ एक सौ दस बटे सौ गुणे एक सौ बीस बटे सौ। अब देखो बेटा एक दो जीरो कट गया, एक दो जीरो कट गया, है ना, एक दो जीरो कट गया, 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 है ना। तो अभी कितना आ गया ग्यारह, ये आ जाएगा पांच गुणे एक सौ पांच गुणे ग्यारह गुणे बारह, है ना। तो देखो ये क्या हो जाएगा, बारह से इसमें गुणा कर देंगे, बारह पच्चीस साठ, है ना, और गुणे ग्यारह, तो ग्यारह छक्का छाछठ, छह सौ साठ गुणे एक सौ पांच, ये आ जाएगा, है ना। आसानी से उसको मल्टीप्लाई करते हैं और इसको फिर आगे सॉल्व कर देंगे तो ये आ जाएगा six nine three six nine three double zero. तो भैया तीन साल के दौरान इनकी जनसंख्या इस तरह से बढ़ जाएगी, ठीक है। तो आप इनको इस तरह से सॉल्व करेंगे। अगर ये घटने के लिए बोलता तो यहाँ पे माइनस साइन कर देते हैं, ठीक है बच्चा। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा क्वेश्चन ठीक इसी टाइप का है, एक क्वेश्चन और प्रैक्टिस कर लीजिए इस पे। चलिए देखो बच्चा, यहाँ पे इन्होंने कहा है कि यहाँ पे इन्होंने कह दिया है किसी गांव की जनसंख्या 800 है, शुरू में जनसंख्या 800 है, इसमें प्रतिवर्ष 5%, माने प्रत्येक साल 5% की रेट से जनसंख्या बढ़ रही है, वृद्धि हो रही है, वृद्धि का मतलब प्लस साइन यूज करेंगे। तो दो वर्ष बाद इनकी जनसंख्या क्या होगी, तो इन्होंने हर साल पांच पांच परसेंट कर दिया दो वर्ष बाद। तो मैंने आपको बताया था आप क्या करेंगे, तो कुल जनसंख्या, टोटल जनसंख्या जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा भैया, अभी 800 है वन प्लस रेट कितना दिया है इन्होंने, कितने दर से बढ़ रहा है, पांच परसेंट, तो पांच परसेंट मतलब पांच बटे सौ। अब इन्होंने दे दिया है कि दो वर्ष सेम रेट है, पांच परसेंट से ही बढ़ रहा है, तो भाई दो वर्ष हो, तीन वर्ष हो, चार वर्ष हो, जितने साल कहा जाए आप इस पे पावर लगा लीजिए। अगर रेट सेम है, रेट अगर चेंज हो जाता है तो फिर ब्रैकेट में कर दीजिए वन प्लस जितना रेट है पर हंड्रेड कर दीजिए, है ना। तो अब बच्चा देखो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ सौ। अब इसको आप क्या लिख सकते हो, गुणे एक सौ पांच गुणे एक सौ पांच बटे सौ गुणे सौ, ठीक है। ये देखो डबल जीरो डबल जीरो से कट जाएगा, शायद ये कटेगा पांच से कटेगा, इक्कीस, पांच दूनी दस, पांच का पांच, पांच बीस पच्चीस सौ, ये पांच से कट रहा है, ठीक है। ये पांच चौक बीस और पांच दूनी दस इक्कीस ये हो रहा है, फिर चार दूनी आठ ये हो रहा है, इक्कीस गुणे एक इक्कीस चार सौ इकतालीस होता है क्या, चार सौ इकतालीस गुणे दो, हमें लगता है कि ये आठ सौ आपका बयासी हो जाएगा, तो ये आपका आंसर आ जाएगा आठ सौ बयासी। माने किसी गांव की जनसंख्या पांच परसेंट की दर से बढ़ रही है तो दो साल बाद इनकी जनसंख्या जो है वो बढ़ करके कितनी हो जाएगी, आठ सौ बयासी। तो बेटा देखो मैंने बताया था अगर अलग अलग रेट हो, जैसे दे दिया जाए आर टी क्यू रेट हो तो आप क्या लिखते हैं, वन प्लस आर बटे सौ, वन प्लस टी बटे सौ, वन प्लस क्यू बटे सौ लिखते चले जाते हैं। लेकिन अगर रेट सेम है तो जितने साल कहता है उतना पावर लगा दीजिए, और अगर घट रहा है तो माइनस साइन लगाते हैं। ये कोई जनसंख्या बढ़े या किसी वस्तु का दाम बढ़े या किसी वस्तु का कोई भी चीज बढ़े, कोई भी चीज अगर इस तरह से बढ़ रहा है तो ये फार्मूला आप यूज कर दीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने अभी चार क्वेश्चन डिस्कस किया है, पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, ठीक उसी टाइप से क्वेश्चन है बेटा। मैंने आपको बताया था कोई चीज बढ़े या घटे सेम कॉन्सेप्ट लगाते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है, किसी मशीन का वर्तमान मूल्य इकाई दहाई सैकड़ा हजार अड़तालीस हजार रुपए है, ठीक है। इसमें पांच परसेंट की वार्षिक दर से अवमूल्यन हो रहा है, अवमूल्यन मतलब घट रहा है, इनका दाम क्या हो रहा है, घट रहा है, ठीक है। तो दो वर्ष बाद इसका मूल्य क्या होगा? तो भैया जब ये कहा जाए कि किसी वस्तु की जनसंख्या वास्तविक मूल्य आज पांच है, ये आर परसेंट की दर से बढ़ रहा है या घट रहा है, तो चार साल, छह साल, आठ साल, दस साल या टी समय बाद कितना होगा? तो हम करते हैं वन प्लस माइनस आर बटे हंड्रेड पावर टी। बढ़ने के लिए बोलेगा तो प्लस साइन यूज करेंगे, घटने के लिए बोलेगा तो माइनस साइन यूज करेंगे। और जब ये कह दे किसी की जनसंख्या आज पी है पहले साल आर परसेंट की दर से बढ़ रहा है या घट रहा है, दूसरे साल पी परसेंट क्यू परसेंट से घट रहा है, तीसरे साल टी परसेंट से घट रहा है, तो हम क्या करेंगे, वन प्लस माइनस आर बटे सौ, दूसरे साल वन प्लस माइनस टी बटे सौ, तीसरे साल जो भी कहता है ऐसे करते चले जाएंगे, है ना। दो क्वेश्चन मैं इस पे डिस्कस कर चुका हूं। घटने की बात कर रहा है तो मशीन का दो वर्ष बाद इसका मूल्य क्या होगा, तो भैया दो वर्ष बाद इनका मूल्य हो जाएगा, मशीन का आज का मूल्य कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, इतना। वन घट रहा है तो माइनस साइन लगा देंगे, रेट कितना है पांच बटे सौ, ठीक है। अब भैया इसी रेट से घट रहा है, लगातार दो साल के बारे में पूछ रहे हैं, रेट सेम है, आराम से जो है इक्वल कर देंगे पावर। अब इस पे क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा अड़तालीस डबल जीरो गुणे, देखो सौ में से पांच घटा देंगे कितना हो जाएगा, पंचानवे आएगा, ये पंचानवे, ठीक है, पंचानवे बटे सौ गुणे पंचानवे बटे सौ। अब देखो ये हो जाएगा उन्नीस पांच उन्नीस सौ पचास में पांच बीस में सौ, पांच उन्नीस सौ पचास में पांच बीस में सौ, एक दो एक दो कट गया, दो दूनी चार, चार इकाई चार दूनी आठ, बारह चौक अड़तालीस। तो भैया उन्नीस का स्क्वायर गुणे बारह, उन्नीस का स्क्वायर गुणे बारह कर देंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर सॉल्व करने पर आ जाएगा, ये हो जाएगा चार सौ तैतीस दो सौ रुपए, ठीक है। तो चार सौ तैतीस बीस रुपए, भाई बीस रुपए ये आ जाएगा। इसका मतलब कितना, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, मतलब तिरालीस हजार तीन सौ बीस रुपए का हो जाएगा ये। तो जब भी कहे बढ़ रहा है या घट रहा है तो इस तरह से सॉल्व करते हैं। उम्मीद करता हूं मैं आपको पांच क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूं, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा बेटा, किस टाइप का है, चलिए देखो अगला क्वेश्चन ये है, इन्होंने कहा है कि अगर कोई आयत की लंबाई, अगर ये आयत है और इसकी लंबाई है, इसकी चौड़ाई है, तो उन्होंने कहा आयत की लंबाई 20% बढ़ा दिया जाता है, 20% बढ़ा दिया जाता है और चौड़ाई 20% बढ़ा दिया जाता है, चौड़ाई भी 20% बढ़ा दिया जाता है, तो इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। भैया देखो एक चीज मैं आपको बता दूं कि किसी आयत का क्षेत्रफल जो होता है वो लंबाई चौड़ाई के टर्म में क्या होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई गुणे चौड़ाई बटे सौ।
देखो एक तो आप निकाल सकते हो भैया, शुरू में हम लंबाई एल मानेंगे, बाद में बी मानेंगे, फिर एल का 20 परसेंट बढ़ा देंगे और बी का 20 परसेंट बढ़ा देंगे, फिर दोनों का अंतर निकालेंगे, फिर पहले के रिस्पेक्ट में हम निकालेंगे कितना परसेंट घटा बढ़ा, तो बेटा ज्यादा टाइम लगेगा। तो इसका कम टाइम वाला सोल्यूशन ये है कि अगर किसी आयत की लंबाई एल परसेंट चौड़ाई बी परसेंट बढ़ा दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल इस तरह से बढ़ेगा या घटेगा। भैया अगर लंबाई बढ़ रहा है तो हम प्लस साइन यूज करेंगे और लंबाई अगर घट रहा है तो हम माइनस साइन यूज करेंगे, ठीक है। उसी तरह से चौड़ाई अगर बढ़ रहा है तो हम प्लस साइन यूज करेंगे, चौड़ाई अगर घट रहा है तो हम माइनस साइन यूज करेंगे। एरिया अगर दो तरह से आता है, प्लस आता है तो हम बताएंगे इंक्रीज कर रहा है, बढ़ रहा है, और अगर माइनस साइन के साथ आता है तो हम बताएंगे डिक्रीज कर रहा है, घट कर रहा है। तो हमारा ये बेसिक फार्मूला है। अब इस पे मैं तीन चार क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, सारे क्वेश्चन इस पे डिस्कशन हो जाएंगे। आपके पांच क्वेश्चन डिस्कस हो गए हैं, तो ध्यान देना है। फार्मूला क्या होगा, क्षेत्रफल बराबर लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई गुणे चौड़ाई बटे सौ। जो चीज बढ़ेगा उसको प्लस कर देंगे साइड में, जो चीज घटेगा उसको साइड में माइनस कर देंगे। इसके बाद आप लोग कैलकुलेशन कर ले जाएंगे। कैलकुलेशन में अगर ए प्लस आता है तो हम बताएंगे क्षेत्रफल बढ़ेगा, ए माइनस आता है तो बताएंगे क्षेत्रफल घटेगा। अब इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं बेटा, यहाँ देखो लंबाई चौड़ाई दोनों बढ़ रहा है तो क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, लंबाई कितना बढ़ रहा है बीस, चौड़ाई कितना बढ़ रहा है पच्चीस, ये पच्चीस है भाई, चौड़ाई बढ़ रहा है पच्चीस, ठीक है, प्लस बीस गुणे पच्चीस बटे सौ ये कर देंगे। ये देखिए फॉर्मूले में आ गया ना, सब बढ़ रहा है तो सब प्लस साइन के साथ कर दिया। अब देखो पच्चीस चौका सौ और चार पंचे बीस, पांच हो गया, तो ये भैया आ जाएगा प्लस पचास परसेंट आ रहा है, इसका मतलब इनका क्षेत्रफल पचास परसेंट बढ़ जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन है बेटा, एक लाइन में आप इनको सॉल्व करोगे। या तो आप बेसिक से सॉल्व करना है तो पहले लंबाई सौ मान लो, बाद में चौड़ाई सौ मान लो, फिर लंबाई अगर बढ़ रहा है तो लंबाई बीस परसेंट बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगा, बढ़ करके एक सौ बीस हो जाएगा, चौड़ाई एक सौ पच्चीस हो जाएगा। पहले क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई कर दीजिए, बाद का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई कर दीजिए, दोनों के क्षेत्रफल का अंतर निकाल लीजिए A two minus A one, तो परसेंटेज क्या निकालेंगे, A two minus A one upon A one into hundred. आप समझ रहे हैं ना, तो इतना लंबा प्रोसेस लगाने से अच्छा है आप डायरेक्ट एक लाइन में इसको खत्म करो बेटा, बहुत कम समय मिलता है आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका सातवां क्वेश्चन। हर टाइप के क्वेश्चन आज यहाँ आपको डिस्कस कर लिया जाएगा, कोई बच्चा ये नहीं कहेगा कि वो डिस्कशन में नहीं आया। इन्होंने क्या कहा है बेटा, किसी आयत की लंबाई तथा चौड़ाई में 10% तथा 20% की कमी हो जाती है। भैया इन्होंने कहा लंबाई में 10% की कमी होती है और चौड़ाई में भी 10% की कमी हो जाती है, तो क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी होगी? तो भैया क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, कमी हो रहा है माइनस दस। फार्मूला आप जानते हैं ना, ए बराबर क्या होता है, L plus B plus L गुणे बी बटे सौ। तो देखो एल घट रहा है तो माइनस दस कर दिया, बी की जगह घट रहा है तो माइनस दस कर दिया। अब यहाँ पे माइनस दस गुणे माइनस दस बटे सौ। अब बेटा देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, है ना, तो ये अपने आप कट गया, एक जीरो एक जीरो से कट गया, वन आएगा, तो ये कितना हो जाएगा, दस माइनस दस माइनस दस माइनस बीस प्लस वन, तो ये उन्नीस परसेंट माइनस उन्नीस परसेंट आ रहा है। इसका मतलब ये क्या बता रहा है, क्षेत्रफल में उन्नीस प्रतिशत की कमी हो जाएगी। ठीक है, तो बच्चों इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यही चीजें हैं, इस तरह से हम इनको सॉल्व करते हैं। भैया बीस परसेंट है क्या, देखो हाँ हमने यहाँ क्वेश्चन में चौड़ाई बीस परसेंट दिया है और हमने लिखा है दस परसेंट, तो दस परसेंट अगर होगा तो ये आएगा, अगर बीस परसेंट कर देते हैं तो क्या आ जाएगा वो भी निकाल लेते हैं। यहाँ बीस कर देंगे तो यहाँ बीस हो जाएगा, तो ये दो हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा तीस। आ, अगर बीस कर देते हैं तो निकल जाएगा, ये कितना हो जाएगा बीस दस तीस माइनस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस परसेंट है ना। देखो ये हो गया, कोई दिक्कत नहीं, हमने दस परसेंट मान के किया था, यहाँ पे बीस परसेंट है, कोई दिक्कत नहीं, मुझे लगा कि ये दस परसेंट ही है, है ना। अब क्लियर हो गया। चलो और भी आगे क्वेश्चन है, अभी और भी आपको मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए। चलिए मेरे से आगे अगर आप सॉल्व करते हो तो बेटा आप समझ लो सही रास्ते पे हो। चलिए अगला क्वेश्चन, तो बेटा इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताइए क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करके आप लोग बताइए। यदि किसी आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि कर दी जाती है, भैया लंबाई में इन्होंने 20% की क्या किया, वृद्धि कर दिया, है ना, चौड़ाई में 10% की कमी कर दिया। भैया चौड़ाई में इन्होंने क्या किया, 10% की कमी कर दिया, तो क्षेत्रफल का तो क्या प्रभाव पड़ेगा? तो क्षेत्रफल क्या होता है बेटा, हम जानते हैं क्षेत्रफल ए बराबर होता है लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई गुणे चौड़ाई बटे सौ, है ना। अब इस पे क्या हो जाएगा, लंबाई 20% बढ़ रहा है तो 20 प्लस होगा, चौड़ाई 10% घट रहा है तो माइनस दस होगा, प्लस यहां पे क्या होता है लंबाई गुणे चौड़ाई तो प्लस 20 गुणे माइनस दस, माइनस दस, तो माइनस साइन यहां आ जाएगा, है ना, बटे सौ हो जाएगा। तो एक दो एक दो कट गया, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस दस और माइनस दो बारह, तो बीस में से बारह घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, आठ परसेंट प्लस आ रहा है। इसका मतलब बच्चा आप बताओगे कि क्षेत्रफल आठ परसेंट बढ़ जाएगा। ठीक है, कई क्वेश्चन हो रहा है, भूलना नहीं चाहिए किसी बच्चे को। ठीक है, आ, कई क्वेश्चन डिस्कस किया जा रहा है इस पे। चलिए एक आध क्वेश्चन और भी इस पे होगा, हर टाइप का क्वेश्चन इस पे डिस्कस हो रहा है, कब लंबाई चौड़ाई घट रहा है बढ़ रहा है क्या हो रहा है, सारी चीजें। चलो बेटा अगला क्वेश्चन है आपका, देखो इसमें इन्होंने क्या कहा है, यदि आयत की लंबाई को 30% घटा दिया जाए, लेंथ को 30, if the length of rectangle is decreased by 30% and its breadth is increased by 10% then what will be percentage change in its area। माने लंबाई को इन्होंने कहा है 30% ये क्या कर रहे हैं, घटा दे रहे हैं, और चौड़ाई को क्या कर रहे हैं भैया, 10% ये बढ़ा दे रहे हैं, तो क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होगा। बच्चा क्षेत्रफल आप जानते हो लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई गुणे चौड़ाई बटे सौ होता है। यहाँ पे देखो क्षेत्रफल बराबर क्या करते हैं, लंबाई तीन तीस परसेंट घट रहा है तो घटने का मतलब माइनस साइन, तो माइनस तीस, चौड़ाई बढ़ रहा है तो ये हो जाएगा प्लस दस, प्लस यहाँ पे माइनस तीस गुणे प्लस दस बटे सौ। अच्छा बेटा ये माइनस साइन जो है इसको माइनस कर देगा, तो हम डायरेक्ट इसको यहाँ पे माइनस कर देते हैं, ये माइनस हो गया है ना, एक जीरो दो जीरो से कट गया। अब ये कितना हो गया, देखो ये माइनस तीस माइनस तीन तैतीस, तैतीस और ये तो कितना हो जाएगा माइनस तेईस परसेंट आ जाएगा, माइनस तेईस परसेंट। इसका मतलब इनका क्षेत्रफल तेईस परसेंट से घट रहा है। उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में बहुत आसानी से आ गया होगा। पांच चार नौ क्वेश्चन हुआ है, अभी क्वेश्चन की संख्या ज्यादा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शायद अब आपको अगला टाइप का क्वेश्चन देखने को मिले या इसी से रिलेटेड मिले। चलिए हाँ बेटा देखो ठीक यही चीज इनका भी है, यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है। जैसे कह दिया कि कोई आदमी कोई आदमी है, अगर किसी चीज का दाम यल परसेंट बढ़ जाता है, यल परसेंट बढ़ जाता है और उसकी बिक्री बी परसेंट बढ़ जाती है, तो उसके आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आय बराबर होता है लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई गुणे चौड़ाई बटे सौ, यही फार्मूला लगा देना है। बस ये ध्यान देना है कि ये क्या है, ये है इनका कीमत, कीमत, यल कीमत है और बी जो है वो बिक्री है, बिक्री, ठीक है। अब इनमें से अगर जो बढ़ेगा उसको प्लस रखेंगे, जो घटेगा उसको माइनस रखेंगे, ठीक है। तो भैया इन्होंने क्या कहा है, यदि प्रेशर कुकर की कीमत में 20% की वृद्धि होती है, माने कीमत बढ़ रहा है, इसका मतलब इनका कीमत को हम अगर एल मान ले तो एल कितना हो रहा है, 20% हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। उसकी बिक्री 50% से घट जाती है, उसकी बिक्री जो है बी जो है वो क्या हो रहा है, 50% से घट जा रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में उसके आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो फार्मूला आपका ये तैयार है, वही फार्मूला यूज करते हैं जो वहां यूज करते थे। मैंने बताया था परसेंटेज में, देखो एक ही फार्मूला चल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कीमत बढ़ रहा है तो 20 हो जाएगा प्लस, बिक्री घट रही है तो माइनस पचास, यहाँ प्लस होता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा 20 प्लस गुणे माइनस पचास, तो माइनस साइन यहाँ आ जाएगा, ये माइनस हो जाएगा बटे सौ, ये एक दो एक दो कट गया तो कितना हो गया पांच दूनी दस और माइनस साठ, तो ये आ गया माइनस चालीस परसेंट। इसका मतलब इनका इनकम क्या हो जाएगा बेटा, चालीस परसेंट से इनकी आय में कमी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ एल को ध्यान दीजिए, वहां पे आयत के क्षेत्रफल में मैंने एल को लंबाई माना था, बी को चौड़ाई माना था, यहाँ पे हम एल को मान रहे हैं कि कीमत है और बी को मान रहे हैं बिक्री है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ग्यारह ये है बेटा। देखो अगला क्वेश्चन ये है, इन्होंने कहा है कि पंखे के मूल्य में 25% की कमी हो रही है तो इसकी बिक्री 40% से बढ़ जाती है, माने मूल्य में एल में जो है वो क्या हो रहा है, 25% का कमी हो रहा है और बिक्री जो है वो 40% का जो है वो बढ़ जा रहा है, तो आय में क्या फर्क पड़ेगा? कुछ नहीं करना है बेटा, तुरंत लगाते हैं। जो घट रहा है 25 घट रहा है तो 25 माइनस में हो जाएगा, ठीक है, जो बढ़ रहा है वो प्लस में हो जाएगा, यहाँ माइनस साइन आएगा, 25 गुणे चालीस बटे सौ, माइनस इसलिए किया क्योंकि प्लस इधर करेंगे यहाँ माइनस होगा तो ऑलरेडी माइनस कर देगा। अब देखो ये हो जाएगा पच्चीस चौका सौ, चार दहा में चालीस, तो माइनस दस और माइनस पैंतीस, माइनस पैंतीस प्लस, तो पांच परसेंट इनका जो है इनकम बढ़ जाएगा, ठीक है। तो कितने क्वेश्चन हो गए आपके, देखता हूं और भी क्वेश्चन होंगे इस पे। ये क्वेश्चन कहाँ चला गया, किसी वृत्त की त्रिज्या। चलिए अगला क्वेश्चन बेटा, देखो हमने क्वेश्चन डिस्कस कर दिया, चार दो छह पांच ग्यारह क्वेश्चन डिस्कस कर दिया। अभी मुझे चौदह क्वेश्चन और डिस्कस करना है, टाइम बहुत तेज से भाग रहा है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन। इन्होंने कहा किसी वृत्त की त्रिज्या को बारह प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी या कमी होगी। बेटा देखो हमने आयत पढ़ा था तो आयत में लंबाई चौड़ाई थी, तो वहां का क्षेत्रफल था लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई गुणे चौड़ाई बटे सौ, है ना। अगर इसको हम कन्वर्ट कर देंगे वर्ग में, तो वर्ग की सभी भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो यहाँ पे लंबाई बराबर भी वही हो जाएगा, चौड़ाई बराबर भी यही हो जाएगा। तो अब वर्ग का क्षेत्रफल हम क्या लिख देंगे, वर्ग का क्षेत्रफल हो जाएगा x plus x plus x गुणे x बटे सौ, है ना। तो कभी भी पूछा जाए आपसे, ध्यान दीजिए, किसी वर्ग, वर्ग या वृत्त या आपका कह दिया जाए समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, ये तीनों में कोई चीज कह दिया जाए कि वर्ग की एक भुजा इतना प्रतिशत बढ़ गई या वृत्त की त्रिज्या इतना प्रतिशत बढ़ गई या समबाहु त्रिभुज का एक भुजा इतना बढ़ गया, तो इन सबके सारे चीज बराबर होते हैं। तो हम डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगाएंगे, जो चीज बढ़ रहा है उसको बढ़ना कहेंगे, जो चीज घटेगा उसको माइनस कर देंगे। तो अब बेटा देखो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल क्या हो जाएगा। इन्होंने क्या कहा है, त्रिज्या को 12% से बढ़ा दिया जाता है, इसका मतलब x का वैल्यू क्या हो रहा है, यहाँ पे x का वैल्यू जो हो रहा है वो 12% आ रहा है, बढ़ रहा है। तो क्षेत्रफल a बराबर क्या कर देंगे, 12 प्लस b की जगह 12 प्लस 12 गुणे 12 बटे सौ, ये कितना हो जाएगा, बारह एक सौ चौवालीस बटे सौ, एक दशमलव चार चार, बारह बारह चौबीस होता है और एक दशमलव चार चार, तो ये हो जाएगा पच्चीस दशमलव चार चार प्रतिशत। प्लस आ रहा है इसलिए हम बताएंगे बढ़ रहा है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से क्वेश्चन का आंसर आता है। जब कभी ये पूछा जाए कि किसी वर्ग का भुजा या वृत्त का त्रिज्या या समबाहु त्रिभुज की एक भुजा इतना प्रतिशत बढ़ा दिया जा रहा है तो क्षेत्रफल कितना प्रतिशत बढ़ेगा या घटेगा। अभी जो आप फार्मूला रेक्टेंगल का याद करते आते थे, बस कुछ नहीं करना है, उसमें सभी भुजाएं लंबाई बराबर चौड़ाई बराबर जो भुजा देता है वो उसके बराबर रख दीजिए और इसमें रख दीजिए, आपका रिजल्ट आ जाएगा। बढ़ने के लिए कहता है तो प्लस साइन यूज करिए, घटने के लिए कहता है तो माइनस साइन यूज करिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो अगला क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन है 25 क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं आज एक घंटे में, ठीक है, और इसलिए आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए थियरी भी तेज चल रहा है, आप रिवीजन अच्छे से कर सकते हो बेटा एग्जाम के टाइम में। चलिए, किसी वृत्त की त्रिज्या को 10% घटा दिया गया, भैया इन्होंने कहा x बराबर जो है 10% डिक्रीज कर दिया गया, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, हम जानते हैं L plus B plus L गुणे बी बटे सौ, है ना। तो यहाँ पे लंबाई बराबर चौड़ाई बराबर x रखेंगे हम, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, घटा दिया गया माइनस दस माइनस दस प्लस माइनस दस गुणे माइनस दस बटे सौ। भैया देखिए माइनस गुणे माइनस प्लस हो जाता है तो इसका रोल खत्म हो गया, एक दो एक दो कट गया, तो माइनस बीस और प्लस वन, तो ऐसे सिचुएशन में क्या हो जाएगा, माइनस बीस प्लस वन कर देंगे तो ऐसे सिचुएशन में आ जाएगा माइनस उन्नीस परसेंट। इसका मतलब ये बताता है कि वृत्त का क्षेत्रफल उन्नीस प्रतिशत घट जाएगा। अब बेटा अब एक लाइन का क्वेश्चन है, एक लाइन का सोल्यूशन है, इतना तो कोई भी बच्चा कर सकता है। तो मैंने आपको कई चीज बताया कि जब आयत की लंबाई एल परसेंट बढ़ा दिया जाए, चौड़ाई बी परसेंट बढ़ा दिया जाए, तो क्षेत्रफल कितना बढ़ेगा या घटेगा, तो ये formula L plus B plus L गुणे बी बटे सौ। ठीक है, जो चीज बढ़े उसे प्लस कर देना है, जो चीज घटे उसे माइनस कर देना है। जब ये कहा जाए किसी सामान की कीमत इतनी बढ़ जाती है तो उसकी बिक्री इतनी घट जाती है, कीमत इतनी घटती है बिक्री इतनी बढ़ती है, तो वहां भी लगा देना है कीमत को एल और बिक्री को एल बी। ठीक है, घटना बढ़ना, घट बढ़ेगा तो प्लस साइन, घटेगा तो माइनस साइन। जब पूछा जाए वर्ग की एक भुजा वृत्त का त्रिज्या या समबाहु त्रिभुज की एक भुजा इतना प्रतिशत बढ़ जा रही है, तो क्या करना है बेटा, यही लगा देना, बस एल बी सबका मान एक्स रख देना है, जो उसकी एक भुजा दी जाती है। बढ़ रहा है तो प्लस कर दीजिए, घट रहा है तो माइनस कर दीजिए, आंसर आके रहेगा और आप इसको बहुत आसानी से सीख रहे होंगे। चलिए आगे डिस्कस करता हूं। हाँ देखो, अब इस तरह का जब क्वेश्चन आता है बेटा, तो देखो ये थोड़ा सा अलग टाइप है, यहां एक्सप्लेन करना पड़ेगा। जब ये कहा जाए कि ए की आय, ए की आय बी से इतना परसेंट अधिक है, तो बी की आय ए से कितना परसेंट कम होगा, कैसे सॉल्व करेंगे? इसका उल्टा होता है, तो कुछ नहीं करना होता है। इसमें हमारा एक फार्मूला है जो आप किसी बुक में नहीं पाएंगे। आप ई फॉर एलिफेंट बना दीजिए और एलिफेंट बनाने के बाद यहाँ पे हमेशा लिखिए initial value, initial value, initial value का मतलब जिसको हम कहते हैं प्रारंभिक मान, ये कह दीजिए। यहां कह दीजिए फाइनल वैल्यू, फाइनल वैल्यू, अंतिम मान, अंतिम मान, ये कर दीजिए डिफरेंस, अंतर। तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए आपको कुछ नहीं करना है, डिफरेंस बटे फाइनल वैल्यू गुणे सौ कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ध्यान देना है, अगर जैसे ए का मान दे दिया, इनिशियल वैल्यू इतना है, बाद में बढ़ करके इतना हो जाता है, तब इस पे सॉल्व करेंगे। अगर ए का इनिशियल वैल्यू नहीं दिया है तो इनिशियल वैल्यू आप हमेशा हंड्रेड मानेंगे, जिसमें दिया है वो रखेंगे, नहीं दिया है तो हंड्रेड मानेंगे। अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं बेटा, इन्होंने कहा ए की आय बी से दस परसेंट अधिक है तो बी की आय ए से कितने कम होगी। तो हमने मान लिया भैया ए की आय बी से 10 परसेंट अधिक है, तो हमने मान लिया बी की आय शुरू में कितना था 100, ए का आय कितना हो गया बी से 10 परसेंट अधिक हो गया, तो फाइनल वैल्यू कितना हो गया 100 का 10 परसेंट दस होता है, अधिक होने का मतलब 100 प्लस 10, तो अंतिम वैल्यू हो गया 110। दोनों का डिफरेंस कितना हो गया 10। वैल्यू रख लिए फार्मूले में, डिफरेंस क्या होता है, डिफरेंस दस बटे सौ, एक सौ दस गुणे सौ, मैंने बताया था ना फार्मूला था डिफरेंस बटे फाइनल गुणे सौ, तो क्या हो जाएगा एक जीरो जीरो से कट गया, सौ बटे ग्यारह आएगा, तो ये क्या होगा ग्यारह नवा निन्यानवे, नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट आएगा। ठीक है, तो बी की आय ए से कितना कम हो जाएगा, नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट कम हो जाएगा। तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन हो इस तरह से करते हैं। आइए दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, अभी समझ में आपको आ जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन इस पे देखते हैं। ये चलिए बेटा देखो, इन्होंने कहा है जब ए की आय बी से 20 परसेंट कम हो, जब ए की आय बी से 20 परसेंट कम हो तो बी की आय ए से कितने प्रतिशत अधिक होगी। तो हम क्या करते हैं, ई फॉर एलिफेंट बनाते हैं। ए की आय बी से 20 परसेंट कम है, तो हमने बी की आय मान लिया है शुरू में कितना है 100, तो ए की आय कितना है 20 परसेंट कम है, तो 100 का 20 परसेंट बीस होता है, है ना, तो 100 में से 20 घटा देंगे तो कितना हो जाएगा 80, 20 परसेंट कम है, तो डिफरेंस कितना हो गया 100 और 80 का 20 का। फार्मूला मैंने क्या लिखा था, डिफरेंस बटे फाइनल वैल्यू गुणे 100। अब ये क्या हो जाएगा, एक जीरो कट गया, दो चौक आठ, चार पच्चीस में सौ, इसका मतलब ये कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट, है ना। एक लाइन में आपका आंसर आ रहा है, तो कुछ नहीं करना है बेटा, सबसे पहले इनिशियल वैल्यू सौ मानो, अगर दिया नहीं है तो सौ रख दीजिए। अंतिम वैल्यू अगर कह रहा है इतना परसेंट ज्यादा है तो जितना परसेंट ज्यादा है, जैसे कहा दस परसेंट ज्यादा है तो सौ का दस परसेंट कितना होता है दस, जोड़ दीजिए तो कितना आ गया एक सौ दस। जैसे कह दिया दस परसेंट कम है तो सौ का दस परसेंट कितना होता है दस, कम है तो घटा दीजिए माइनस दस कितना हो गया नब्बे। इस तरह से फाइनल वैल्यू रखते हैं, डिफरेंस निकालते हैं, फार्मूला है डिफरेंस बटे फाइनल वैल्यू गुणे सौ। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है ये बेटा देखो, जैसे इन्होंने कह दिया यदि आम के मूल्य में 30 परसेंट की वृद्धि हो जाए तो व्यक्ति उसकी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करे जिसका उसका खर्च पूर्ववत रहे। तो भैया देखो, एक चीज में इतनी कमी हो तो दूसरे में कितनी वृद्धि होगी। जब ऐसा क्वेश्चन आए तो हमेशा यही कॉन्सेप्ट लगाते हैं बच्चा, ई फॉर एलिफेंट बना लेते हैं।
शुरू में हम इनिशियल वैल्यू ले लेते हैं, इनिशियल का मतलब प्रारंभिक मान, और अगर नहीं दिया है तो उसका वैल्यू 100 मान लेते हैं। यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, फाइनल वैल्यू, और यहाँ पे हम लिखते हैं डिफरेंस। फार्मूला क्या होता है, डिफरेंस अपॉन फाइनल वैल्यू गुणे 100। अब देखो क्वेश्चन में क्या कहा है, यदि आम के मूल्य में 30% की वृद्धि हो गई, तो हमने मान लिया आम शुरू में कितना था, 100 रुपए में था। जाहिर सी बात है वृद्धि होगी, महंगा होगा तो लोग कम खरीदेंगे। तो भैया अगर बढ़ करके 30% बढ़ गया तो 30% बढ़ने का मतलब 100 का 30% 30 होता है, तो बढ़ गया इसका मतलब जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 130। तो इसका मतलब अब उसका दाम कितना हो गया 130। तो भैया दोनों का डिफरेंस कितना हो गया 30 का। तो खपत में कितना कम करेगा, डिफरेंस बटे फाइनल वैल्यू 130 गुणे 100, कट गया। अब ये कटेगा नहीं, 300 बटे तेरह आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 300 बटे तेरह परसेंट, ठीक है, इतना कम कर देगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। भैया देखो ये भी क्वेश्चन यही है, इन्होंने कहा है कि जब घी के मूल्य में 40% की कमी हो जाए तो कोई व्यक्ति उसकी खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि कर दे। भैया देखो जब कोई चीज दाम कम होगा तो खपत में वृद्धि हो जाएगी, लेकिन आपको घी ज्यादा नहीं खाना है, नुकसान भी करेगा। जैसे कह दिया जाता है गर्मी के समय में आम का दाम घट जाता है तो आप क्या करते हो, ज्यादा आम खरीद के लाते हो, खपत ज्यादा होता है, आप 4-6 किलो लेते आते हो खाने के लिए। लेकिन आम का दाम जब महंगा हो जाता है तो आप भैया क्या करते हो, खरीदते हो या तो शायद वो भी नहीं खरीदते हो, खपत में कमी हो जाती है। तो वही क्वेश्चन इनका ये कहना है कि अगर एक का दाम बढ़ेगा तो हम खपत में कितना कमी करेंगे, दाम घटेगा तो खपत में कितना वृद्धि करेंगे। तो यही क्वेश्चन है, जब किसी एक का दाम इतना बढ़ जाता है तो दूसरे का कितना कम होगा, इसी कॉन्सेप्ट पे सॉल्व होता है। तो यहां भी आप यही करिए, ई फॉर एलिफेंट बना दीजिए। शुरू में मान लीजिए 100 रुपए दाम था, अब भैया क्या हुआ, 40% की कमी हो गई। 40% कमी मतलब 100 का 40% 40 होता है, कम होने का मतलब 40 घटा देंगे तो कितना हुआ 60। तो इसका मतलब जो पहले 100 रुपए में था अब कितने में हो गया 60 रुपए में। तो दोनों का अंतर कितना हो गया बच्चा 40 का। फार्मूला क्या होगा, डिफरेंस 40 बटे फाइनल वैल्यू गुणे 100, एक जीरो जीरो से कट गया, दो तिहाई छह, दो दूनी चार, ये आ जाएगा भैया दो सौ बटे तीन परसेंट। इसका मतलब खपत में दो सौ बटे तीन परसेंट की वृद्धि कर दे तो भी उसका खर्च उतना ही लगेगा। जैसे 100 रुपए हमने फिक्स कर लिया हमें 100 रुपए में घी खाना है, चाहे घी का दाम बढ़े चाहे घटे, तो हम 100 रुपए अगर खर्च करते हैं तो हम ज्यादा घी लाएंगे अगर दाम उसका घट जाए, दाम बढ़ जाएगा तो हम घी कम लाएंगे। ठीक है, वही चीजें हैं आप। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे।
चलो वही चीजें हैं। फिर आयत का क्षेत्रफल क्या होता है बेटा? आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। तो भैया लंबाई बराबर क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल बटे चौड़ाई। तो जब ये कह दे कि क्षेत्रफल में परिवर्तन नहीं होना है तो इसका मतलब क्या होगा? क्षेत्रफल में अगर परिवर्तन नहीं होना है तो भैया अगर चौड़ाई बढ़ेगी तो लंबाई क्या हो जाएगा? घटेगा, है ना। और चौड़ाई अगर घट जाएगी तो लंबाई क्या होगा? बढ़ जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो वही क्वेश्चन इन्होंने कहा है, ठीक उसी तरह से है कि किसी आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि कर देने से उसकी चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी हो जाएगी। ठीक है, तो भैया फिर वही करना है, ई फॉर एलिफेंट बना लीजिए। शुरू में मान लीजिए कि उसकी लंबाई 100 थी, अब लंबाई बढ़ करके 20% बढ़ गया तो 100 का 20% 20, 100 प्लस 20 जोड़ देंगे 120 हो जाएगा। तो बढ़ करके कितना हो गया? 120। तो दोनों का डिफरेंस कितना हो गया? 20। कमी कितना कर देंगे, मैंने आपको बताया था डिफरेंस 20 बटे फाइनल वैल्यू 120 गुणे 100 कर देना है। एक लाइन का आंसर होगा, कट गया। अभी 4 से कटेगा, चार तिहाई बारह, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस दूनी पचास बटे तीन परसेंट, पचास परसेंट तीन परसेंट जो होता है चौड़ाई में कमी आ जाएगी। ठीक है, तो एक लाइन का आपका आंसर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सब बेटा एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि एक ही वीडियो में सब डिस्कस करना है इसलिए मैं फास्ट चल रहा हूं। ये सब आए हुए क्वेश्चन है एग्जाम में, जो बच्चे प्रैक्टिस कर रहे होंगे ना, आप समझ पा रहे होंगे अब Santosh Sir ने कितना इजी कर दिया आपके लिए। चलिए देखिए, इसमें कहा है आयत की चौड़ाई में 25% की कमी कर दिया है। आयत की चौड़ाई 25% कम कर दी जाए तो क्षेत्रफल समान रखने के लिए इसकी लंबाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी भैया? तो ऐसे सिचुएशन में क्या करेंगे हम, ई फॉर एलिफेंट फिर बनाएंगे, शुरू में वैल्यू 100 रखेंगे, बाद का वैल्यू क्या हुआ 25% की कमी कर दी गई है, तो 100 का 25% 25 होता है, तो कम का मतलब 100 में से 25 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 75। इसका मतलब शुरू में 100 था, चौड़ाई 100 थी, अब 25% कम कर दिया गया तो अब चौड़ाई कितनी हो गई 75, तो दोनों का अंतर कितना हो गया 25। तो लंबाई कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा, इसका फार्मूला हो जाएगा डिफरेंस 25 बटे फाइनल वैल्यू 75 गुणे 100, पच्चीस तिया पचहत्तर, ये आ जाएगा 100 बटे तीन परसेंट। ठीक है बच्चा, मतलब एक एक लाइन में आपका आंसर आ रहा है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कोई क्वेश्चन है इनका?
हाँ आगे क्वेश्चन ये है। तो बच्चों देखो एक चीज ध्यान दो, जब आपसे कभी पूछा जाए कि किसी वर्ष का दाम इतना परसेंट बढ़ गया तो खपत में कितना परसेंट कम कर दें जिससे उसका खर्च पूर्ववत रहे, या आयत की लंबाई या चौड़ाई कोई चीज इतना परसेंट बढ़ गया तो क्षेत्रफल अपरिवर्तित रखने के लिए क्या परिवर्तन करें उसके लंबाई या चौड़ाई में, तो उसके लिए हम ई फॉर एलिफेंट वाला फार्मूला लगाते हैं। या कभी ये पूछ दिया गया ए की इनकम बी से इतना परसेंट ज्यादा है तो बी की इनकम ए से कितना परसेंट कम है, इन सब के लिए हम ई फॉर एलिफेंट वाला फार्मूला लगाते हैं। अगर परसेंटेज दिया है, शुरू का वैल्यू नहीं दिया है तो हम शुरू का वैल्यू 100 मान लेते हैं, अंतिम वैल्यू जितना परसेंट घटा बढ़ा रहा है वो रखते हैं। फार्मूला होता है जो अंतर आता है अंतर बटे अंतिम वैल्यू गुणे 100, ये उनका रिजल्ट होता है। लेकिन जिसमें इनिशियल और फाइनल वैल्यू दोनों दी जाती है तो बेटा उस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है, वहां तो आपको 100 मानना ही नहीं है। जैसे इन्होंने देखो क्या कहा है, जैसे इसमें कंडीशन वही आ गया, किसी वस्तु का मूल्य 10 रुपए प्रति किलोग्राम से घटकर 8 रुपए प्रति किलोग्राम हो गया तो कोई वस्तु खपत में कितना वृद्धि कर दे कि खर्च पूर्ववत रहे। जब ऐसी चीजें आए कि खर्च पूर्ववत रहे या क्षेत्रफल न बदले तो ई फॉर एलिफेंट बनाना है बच्चा। अब देखो यहाँ पे इनिशियल वैल्यू इन्होंने दे दिया है, पहले आप इनिशियल मान लेते थे 100, वहां पे बताता था इतना परसेंट घट बढ़ा, यहाँ पे इनिशियल वैल्यू दे दिया है। प्रारंभिक मान इन्होंने कितना दे दिया, वर्ष का प्रारंभिक मूल्य 10 रुपए प्रति किलोग्राम था, शुरू में 10 रुपए प्रति किलोग्राम था, अब घट करके कितना हो गया 8 रुपए, अब कितना हो गया 8 रुपए, दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा भैया 2 रुपए। उत्तर क्या आ जाएगा 2 अंतर बटे अंतिम वैल्यू गुणे 100, दो चौक आठ, चार पच्चीस सौ, इसका मतलब एक लाइन का आंसर आ गया आपका 25% बटे 100। ई फॉर एलिफेंट बताइए, इसका फार्मूला होगा ये जो बीच का अंतर होता है डिफरेंस बटे फाइनल वैल्यू गुणे 100। ये मेरे अलावा किसी बुक में छपा हुआ फार्मूला दिखा दीजिए तो बताऊं मैं। और एक लाइन में आप जिसको चुटकी में सॉल्व कर रहे हो ना बेटा, बेस से सॉल्व करने में इसको 2-3 या 4-5 लाइन लग सकता है, हो सकता है कुछ बच्चे ना भी सॉल्व कर पाए, ये भी बता दे रहा हूं। लेकिन इसको चुटकी में आप एक लाइन में सॉल्व कर रहे हो, ये मेरे फार्मूले से, किसी भी बुक में ये फार्मूला बता देना ई फॉर एलिफेंट बनाया गया है, मैंने सिखाया है इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बच्चा देखो इस पे क्वेश्चन एक और होगा। हाँ ये चलिए इस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करिए। इन्होंने कहा है किसी वस्तु का मूल्य बीस रुपए प्रति किलोग्राम से बढ़कर तीस रुपए प्रति किलोग्राम हो गया तो व्यक्ति खर्च पूर्ववत रखने के लिए खपत में कितना प्रतिशत वृद्धि करे। भैया दाम बढ़ेगा तो खपत कम करेगा, दाम घटेगा तो खपत में वृद्धि करेगा। ठीक है, तो पूर्ववत रहे, खर्च पूर्ववत रहे, जैसे ऐसा केस पकड़ना बच्चा तुरंत आप ई फॉर एलिफेंट बना देना। शुरू में कितने का था, बीस रुपए प्रति किलोग्राम का, बाद में कितना हो गया, तीस रुपए प्रति किलोग्राम का, तो अंतर कितने का आया, दस का। फार्मूला क्या होता है, अंतर बटे अंतिम वैल्यू तीस गुणे सौ, एक जीरो जीरो से कट गया, ये आ गया सौ। चलिए बच्चों आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में इन्होंने कहा किसी वस्तु का मूल्य बीस रुपए प्रति किलोग्राम से बढ़कर तीस रुपए प्रति किलोग्राम हो गया है तो खर्च पूर्ववत रखने के लिए कितना कमी कर दे खपत में। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए Santosh Sir का ये फार्मूला आप ई फॉर एलिफेंट बना लेना। शुरू में जितना वैल्यू दिया है इन्होंने बीस रुपए शुरू में दिया है, बढ़ करके दाम कितना हो गया तीस रुपए, अंतर कितना हो गया दस रुपए। फार्मूले में आप रखिए दस बटे तीस गुणे सौ, आपका आंसर आ जाएगा। तो कितना हो जाएगा बेटा, सौ बटे तीन परसेंट जो होता है ये <coughs> इनको खपत में कम करना पड़ेगा। तो ये हमेशा आप याद रखिए, ये कॉन्सेप्ट यूज कर दिया करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये है आपका, कहाँ गया, बहुत तेज भाग जा रहा है। हाँ ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन और है, इस पे कहाँ गया, और क्वेश्चन ये, हाँ चलो बच्चों अब इस पे हम ये देखते हैं कि देखो ये अलग टाइप से है। जब आपसे कभी ये कहा जाए कि किसी वस्तु के मूल्य में यक्स परसेंट की वृद्धि या कमी होने से जेड रुपए में, जेड रुपए में टी वस्तुएं खरीद दी जाती है तो इसका घटा हुआ या बढ़ा हुआ मूल्य क्या होगा? तो कुछ नहीं करना है, एक्स बटे सौ गुणे जितने रुपए में जितने वस्तु खरीदी जाती है आंसर लिख देना है, आपका इस तरह से आंसर आ जाता है। ठीक है, तो इन्होंने क्या कहा है, किसी वस्तु को 10% चावल के मूल्य में 10% की कमी होने से कोई साहूकार 450 रुपए 5 किलो गेहूं खरीदता है, तो एक किलो गेहूं कितने में खरीदेगा बेटा? 450 बटे पांच कर देंगे तो कितना आ जाएगा? 90। 450 में 5 किलो खरीदता है तो एक किलो कितने में खरीदेगा? 90 रुपए में। तो आपसे पूछा जाए कि इसमें घटा हुआ मूल्य क्या होगा, तो कुछ नहीं करना है, 10 परसेंट दस गुणे सौ बट इंटू नब्बे कर दीजिए। ठीक है, तो आपका इस तरह से आ जाएगा। या आप ऐसे कर दीजिए, किसी वस्तु, फिर से सुन लीजिए, किसी वस्तु के मूल्य में एक्स परसेंट वृद्धि हो या कमी हो जिससे वो जेड रुपए में टी किलोग्राम या टी वस्तुएं खरीद ले, तो घटा या बढ़ा मूल्य क्या होगा? एक्स बटे सौ गुणे जितने रुपए में जितना वस्तु खरीदेगा। तो आप एक तरीका यह है कि एक किलो का निकाल के डायरेक्ट इससे गुणा कर दीजिए परसेंटेज से, तो क्या हो जाएगा, एक जीरो दो जीरो कट जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, नौ आपका आ जाएगा, है ना। मूल्य क्या है, तो इनका मूल्य जो आ जाएगा बेटा आपका जो हो गया, ये मूल्य आ जाएगा आपका यहाँ पे, ठीक है, आ, क्या दिया हुआ है, इनका मूल्य हो जाएगा नौ रुपए प्रति केजी हो जाएगा। ठीक है, या दूसरा सोल्यूशन आप इससे करना चाहते हो तो इससे ये कर सकते हो, दस बटे सौ गुणे चार सौ पचास बटे पांच, तो ये भी नौ आएगा। ठीक है, दोनों रास्ता है, जैसे आपको सॉल्व करना है कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इतना लंबा है भाई, चलो ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। मैंने आपको बताया था कि किसी वस्तु में अगर यक्स प्रतिशत रुपए घटे या बढ़े तो जेड रुपए में अगर टी वस्तुएं खरीदी जाती हैं तो बढ़ा या घटा मूल्य इस फार्मूले से रखते हैं। या दूसरा फार्मूला ये है, इनको क्या करते हैं, इन्होंने कहा अंडे के मूल्य में 20 प्रतिशत की वृद्धि होने से 145 रुपए में दो दर्जन अंडे कम खरीदा जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में जो है इनका क्या हो जाएगा, बढ़ा या घटा मूल्य क्या होगा। तो बेटा देखो, हम 145 में दो दर्जन अंडे कम खरीदा जाता है, तो इसका मतलब एक दर्जन में कितना हो जाएगा, 145 बटे दो, ठीक है, इतना हो जाएगा एक दर्जन में। तो बढ़ा घटा मूल्य कितना है, 20 परसेंट, तो 20 बटे सौ गुणे आप 145 बटे दो कर दीजिए। ठीक है, कटा वैल्यू नहीं है, नहीं तो यहाँ पे रख देते हो तो आप इनको कर दीजिए, साल हो जाएगा, एक जीरो जीरो से कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, ये आ जाएगा चौदह दशमलव पांच आएगा बेटा, चौदह दशमलव पांच रुपए आ जाएगा ये, ठीक है, प्रति दर्जन। चलिए अगला क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं।
बेटा 25 क्वेश्चन डिस्कस किया जा रहा है आपका एक घंटे में, बहुत बड़ी बात है ये, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन डिस्कस किया जा रहा है। अब बेटा इन्होंने कहा है कि देखो दो तरह से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। एक क्वेश्चन ये है आपका, इन्होंने कहा है कि किसी परीक्षा में एक छात्र 20 प्रतिशत अट्ठाईस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है तथा 14 अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है। यदि उस परीक्षा में एक अन्य छात्र 32 प्रतिशत अंक प्राप्त करता है और उत्तीर्णांक से 18 अंक अधिक पाता है तो परीक्षा का पूर्णांक क्या होगा। इसको सॉल्व करने के लिए दो मेथड है। पहला मेथड ये है, आप क्या करिए बेटा, जो नंबर कम ज्यादा है, कम ज्यादा नंबर है, जैसे मान लिया एक में एक्स नंबर कम पा रहा है, दूसरे में वाई नंबर कम ज्यादा पा रहा है, तो ऐसे केसेस में दोनों नंबर को जोड़ करके 100 से गुणा कर दीजिए, बटे उनके जो है परसेंटेज का डिफरेंस ले लीजिए, परसेंटेज का डिफरेंस ले लेना होता है, ठीक है। तो शॉर्टकट मेथड से अगर हम सॉल्व करेंगे तो ऐसे सिचुएशन में क्या हो जाएगा, इन्होंने देखो दोनों नंबर कितना कहा है, एक में कहा है चौदह अंक कम प्राप्त करते हैं, एक में अट्ठारह अंक अधिक प्राप्त करते हैं, तो कितना हो जाएगा चौदह प्लस अट्ठारह गुणे सौ बटे एक कितना परसेंट पाया अट्ठाईस परसेंट, दूसरा कितना परसेंट पाया है बत्तीस परसेंट पाया है, तो दोनों का डिफरेंस ले लेंगे तो बत्तीस माइनस अट्ठारह करके सॉल्व कर देंगे तो इस तरह से इनका आंसर आ जाएगा, ठीक है। या दूसरा तरीका ये होता है, बेसिक से जब आप सॉल्व करोगे तो ये सॉल्व करोगे कि किसी बेसिक से कैसे सॉल्व करना है बेटा, देख लो दिया है, किसी परीक्षा में एक छात्र अट्ठाईस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है, चौदह अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तो बेटा देखो हमने मान लिया कि टोटल पूर्णांक है, पूर्णांक का अट्ठाईस परसेंट अगर पाता है तो ये क्या करता है, पूर्णांक को हम टोटल मार्क मान लेते हैं। यहाँ पे हमने मान लिया टोटल मार्क्स जो है, टोटल मार्क्स का अट्ठाईस परसेंट पाता है तो पासिंग मार्क्स से कितना, चौदह अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है, माने पासिंग मार्क्स से चौदह नंबर कम पाता है। इक्वेशन फर्स्ट। दूसरा, उसी परीक्षा में एक अन्य छात्र बत्तीस परसेंट पाता है, दूसरे का निकाल लें, टोटल का ये कितना पाता है बत्तीस परसेंट पाता है, तो ये पूर्णांक पासिंग मार्क्स से कितना ज्यादा पाता है, अट्ठारह नंबर ज्यादा पाता है। इक्वेशन दोनों ये बना ले। अब बेटा देखो हम क्या करें, दोनों का डिफरेंस ले लेते हैं, इसका इसका डिफरेंस ले लेते हैं, ठीक है। तो डिफरेंस लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये साइन माइनस हो जाएगा, ये साइन माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। तो बेटा इन दोनों दो में से फर्स्ट को घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, देखो टी अपॉन हंड्रेड तो कॉमन हो गया, ब्रैकेट में यहाँ हो जाएगा बत्तीस माइनस अट्ठाईस बराबर यहाँ पे देखो पी से पी कट जाएगा, 18 और प्लस 14 जुड़ जाएगा, तो 18 10 28 29 30 2 32, 32 आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा 28 4 32, तो टी बटे सौ बराबर बत्तीस बटे चार, तो चार आठ बत्तीस आठ हो गया, तो टी बराबर आ गया बेटा 800 नंबर आपका, ठीक है। तो इस तरह से पूर्णांक आपका यहाँ पे पता चल जाता है 800 नंबर। तो बेसिक से जब हमें सॉल्व करना है तो हम ये निकालेंगे, है ना। देखो ये मान लेंगे कि ये लड़का टोटल पूर्णांक का 28 परसेंट पाया, 28 परसेंट में अट्ठाईस बटे सौ बराबर पासिंग मार्क से 14 नंबर कम पाया, इसका मतलब passing mark minus चौदह नंबर, इक्वेशन फर्स्ट। दूसरे लड़के का हमने क्या किया, टोटल पूर्णांक का 32 परसेंट पाया, तो टोटल पूर्णांक गुणे बत्तीस बटे सौ बराबर पासिंग मार्क्स 18 नंबर ज्यादा पाया, प्लस हमने 18 कर दिया। अब देखो इक्वेशन सेकंड में से फर्स्ट को घटा दिया तो हमारा ये आ जाएगा टी अपान हंड्रेड बत्तीस माइनस अट्ठाईस बराबर बत्तीस। वही हमने यहाँ पे लिखा था, ये देखो ये परसेंटेज डिफरेंस आ रहा है ना बत्तीस अट्ठाईस का, हमने वही डिफरेंस लिखा था। और यहाँ पे आपका ये चौदह और अट्ठारह जोड़ रहा था इसलिए हमने इसको प्लस कर दिया था, और ये सौ से गुणा होता है इसलिए कर दिया था। तो शॉर्टकट यूज करना है तो ऐसे करिए और इस तरह से ऐसे करिए। इनको एक बार और बता देता हूँ। देखो करना क्या है, दोनों नंबर को जोड़ लीजिए, चौदह प्लस अट्ठारह गुणे सौ कर दीजिए, बटे डिफरेंस ले लीजिए परसेंटेज का बत्तीस माइनस अट्ठाईस। अगर आप कई बार प्रैक्टिस कर लेते हैं तो डायरेक्ट ऐसे कर देंगे, और नहीं समझ में आता है तो बेसिक से सॉल्व कर लीजिएगा बेटा। चलिए अगला क्वेश्चन फिर डिस्कस करते हैं इस पे। चलो बच्चा ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को जब हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, इन्होंने क्या कहा है, सुरेंद्र ने अपनी कक्षा की वार्षिक परीक्षा में सैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत अंक प्राप्त किया, अड़सठ अंक से अनुत्तीर्ण हो गया, तथा उसी परीक्षा में उसकी बहन सैंतालीस दशमलव इतना अंक प्राप्त करती है जो कि उनचास अंक अधिक है। परीक्षा का पूर्णांक क्या होगा? मैंने बोला था दोनों का नंबर जोड़ देना होता है, तो पहला कितना नंबर पाया है अड़सठ और दूसरा कितना पाया है उनचास, गुणे सौ कर देना है। बटे क्या करना है बेटा, ज्यादा वाले परसेंटेज में से कम को घटा देना, तो उसकी बहन कितनी पाई है सैतालीस दशमलव दो पांच परसेंट माइनस सैतालीस दशमलव दो पांच माइनस ये कितना पाई है सैंतीस दशमलव पांच परसेंट। इसको कर देंगे, ये आंसर आ जाएगा, आंसर ये आ जाएगा इनका बारह सौ, इसका मतलब टोटल पूर्णांक बारह सौ का हो जाएगा। ये शॉर्टकट मेथड है। लॉन्गकट मेथड सॉल्व करना चाहते हैं तो सुरेंद्र का केस लिखना चाहते हैं तो भैया सुरेंद्र क्या कर रहे हैं, पूरे पूर्णांक का सैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत पा रहे हैं, इसका मतलब पूरे पूर्णांक गुणे सैंतीस दशमलव पांच बटे सौ, ये बराबर क्या हो गया, पासिंग मार्क से अड़सठ नंबर कम मिलता है, ये इक्वेशन हो गया अड़सठ नंबर कम, इक्वेशन फर्स्ट। अब सुरेंद्र की बहन कितनी पाती है, सैंतालीस दशमलव पच्चीस नंबर पाती है, तो पूरे पूर्णांक का सैंतालीस दशमलव दो पांच बटे सौ इतना परसेंट पाती है, तो पासिंग मार्क्स से कितना नंबर ज्यादा पा जाती है, उनचास नंबर ज्यादा पा जाती है। ये हो गया इक्वेशन सेकंड। अब आपको क्या करना बेटा, इसमें से इसको घटा दो, जब घटा दोगे तो टी अपॉन हंड्रेड कॉमन आ जाएगा और ये दोनों नंबर आपस में जुड़ जाएगा, इन परसेंटेज का डिफरेंस हो जाएगा। वही मैंने यहाँ पे लिखा है डायरेक्ट, ये इसके बाद वाला स्टेप मैंने यहाँ पे लिखा है, दोनों नंबर को जोड़ के सौ से, क्योंकि देखो टी अपॉन हंड्रेड आ रहा है तो ये गुणा हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें से इसको घटा देंगे, आंसर आ जाएगा सॉल्व करने पे टी बराबर आ जाएगा बारह सौ। पासिंग मार्क पूछता है, इसमें किसी एक इक्वेशन में टी का वैल्यू रख दीजिए, पासिंग मार्क अपने आप आ जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है आपका, ओ, आ गया भाई। चलिए ये क्वेश्चन मैं डिस्कस कर देना हूं यहाँ पे बेटा। देखो जैसे इन्होंने कहा है कि एक क्वेश्चन ये कहा है, क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस कर दे रहा हूं। क्वेश्चन ये कहा गया है, एक चुनाव में, एक चुनाव में आ, दो उम्मीदवार, जीतने वाला उम्मीदवार, एक चुनाव में जीतने वाला उम्मीदवार चौवन प्रतिशत मत प्राप्त किया और 640 मतों से जीत गया, और 640 मत से मत से जीत गया जीत गया। तो कुल कितने मत थे, कुल मत मत क्या है बेटा? देखो इस तरह का क्वेश्चन है, ये छब्बीसवां क्वेश्चन है आपका, ठीक है बेटा। देखो ऐसा कहा जाए कि मान लिया दो उम्मीदवार हैं, एक उम्मीदवार है ए और एक उम्मीदवार है बी, टोटल मत है एक्स, ए कितना पाता है चौवन परसेंट, एक उम्मीदवार चौवन परसेंट वोट पाता है और टोटल मत अगर वैलिड है तो हंड्रेड परसेंट होगा, हंड्रेड में से चौवन घटाएंगे कितना होगा छियालीस परसेंट, पचास चालीस नब्बे, हाँ। तो दूसरा उम्मीदवार कितना पाएगा छियालीस परसेंट। अब इन्होंने कहा कि टोटल का टोटल का ये कितना पाएंगे, एक्स का कुल मत का चौवन परसेंट इन्होंने पाया, चौवन बटे सौ, और इन्होंने क्या पाया कुल मत का कितना पाया छियालीस परसेंट पाया, छियालीस बटे सौ। अब ये कह रहे हैं ये कितने अंक से जीत गया, कितने मत से, 640 मत से जीत गया। इसका मतलब दोनों का अंतर कितना आया 640 का, तो कुल मत कितना हो जाएगा निकाल लेंगे यक्स बटे सौ, यहाँ पे देखो अंतर लिख देंगे चौवन माइनस छियालीस बराबर 640 है ना। तो ये कितना आ जाएगा यक्स बराबर चौवन माइनस छियालीस करेंगे कितना हो जाएगा, छियालीस चार पचास चार चौवन, आठ आ जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा यक्स बराबर हो जाएगा छह सौ चालीस गुणे सौ बटे आठ, अट्ठा चौसठ आठ, तो ये हो जाएगा अस्सी डबल जीरो। तो बेटा कुल मतों की संख्या इतनी हो जाएगी। इसमें हम करते क्या है, जब क्वेश्चन आता है, जब ऐसे दे कि कुल इतना है, दस परसेंट रद्द हो गया, तो हंड्रेड में से दस माइनस करिए कितना बचा, नब्बे, ठीक है। फिर उसमें कहे कि ए और बी मतदान उम्मीदवार है, ए इतना परसेंट पाता है, तब आप वहां पे निकालोगे बेटा कि नब्बे का ये इतना परसेंट पा रहा है तो इसका कितना हुआ, या नब्बे का ये इतना परसेंट पा रहा है तो कितना हुआ, फिर दोनों का अंतर ऐसे करके निकालते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको परसेंटेज के सब टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे मिले होंगे, बहुत आसानी से आप लोगों ने सीखा होगा। बेटा बहुत आराम आराम से चलता, लेकिन एक ही वीडियो में वीडियो कंप्लीट करना था और वीडियो बहुत लंबा भी नहीं बनाना था, एक घंटे का बनाना था। बहुत इजी वे में आपको एक्सप्लेन किया गया है, आप इतना देख के अच्छे से बिंदास एग्जाम में जाइए। हाँ ये जरूर है एग्जाम के समय में सिर्फ आप यही कंप्लीट वीडियो देखिएगा, प्रॉफिट एंड लॉस का कंप्लीट वीडियो, परसेंटेज का कंप्लीट वीडियो, आपको एक कंप्लीट वीडियो में पच्चीस तीस क्वेश्चन मिल जाएंगे, जहां से आप जो है पूरा आप अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो अपना, और जाके एग्जाम में कॉन्फिडेंस के साथ बैठ सकते हो हमने पूरा पढ़ लिया है। बाकी और क्वेश्चन इसमें प्रैक्टिस जब होगा तो परसेंटेज का प्रैक्टिस का कम से कम दस सेट आएगा, जिसमें हर प्रैक्टिस में एक क्वेश्चन के तीन तीन चार चार वेराइटीज डाले जाएंगे, उसमें आपको कमेंट करके आंसर बताना है। तो इस तरह से आपका बेटा थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करना पड़ा है, फास्ट चलना पड़ा है। अगर मैं बहुत आराम से चलता तो आप लोगों ने देखा है ऑफलाइन के क्लासेस में भी एक घंटे में कोई पांच से छह क्वेश्चन डिस्कस नहीं कर पाता है। मैं तो आज लगभग छब्बीस से सत्ताईस क्वेश्चन डिस्कस किया हूं एक घंटे में समझाते हुए। तो बेटा ये चांस ही ऐसा था और आप सबको समझ में आया होगा। बहुत फास्ट भी नहीं चला हूं, बहुत स्लो भी नहीं चला हूं। जिस बच्चे को एक बार ना समझ में आए दोबारा भी इसको देखेगा। अगर बच्चा वीडियो आपको पसंद आया हो, आपके काम की चीजें लग रहा हो, इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, आगे बढ़ाइए। बहुत मेहनत की जा रही है आपके लिए। ठीक है बेटा, थैंक यू वेरी मच।